Hello friends, मैं doctor Dhiren Shah, director and consultant cardiac surgeon CIMS hospital Ahmedabad से। हम यहाँ पे हार्ट की सर्जरी करते हैं और मैं आपसे बात करने वाला हूँ हार्ट फेलियर के बारे में। हार्ट फेलियर एक ऐसी बीमारी है जिसमें हार्ट काफ़ी कमज़ोर हो जाता है और हार्ट का फंक्शन होता है पंप करना, और अगर पंप कमज़ोर हो जाता है तो पूरी बॉडी पे उसकी असर होती है, जिसके चलते पेशेंट के सांस फूलना, शरीर में सूजन आना, काम नहीं कर पाना, खाना पीना नहीं हो सकना, ये सब दिक्कतें होती हैं। माना जाता है कि हार्ट फेलियर के बाद और कोई ट्रीटमेंट पॉसिबल नहीं है और काफ़ी लोग इसकी ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं, लेकिन ये बात गलत है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि with the advance in science and technology heart failure की ट्रीटमेंट काफ़ी तरह से की जा सकती है। जैसे कि किसी पेशेंट को तीनों नलियों में ब्लॉक हो और हार्ट का पंपिंग थर्टी परसेंट हो तो हम उसका बाईपास कर सकते हैं, जिससे पेशेंट को बेनिफिट मिलता है। किसी किसी पेशेंट को वाल की तकलीफ़ के साथ साथ तीनों नलियों में ब्लॉक होता है तो उसका भी हम इलाज कर सकते हैं और उसका वाल और बाईपास दोनों एक साथ कर सकते हैं। किसी पेशेंट का हार्ट काफ़ी बलून जैसा हो गया होता है, काफ़ी बड़ा हो गया होता है, तो उसको रिपेयर करके प्लास्टिक सर्जरी करके हार्ट की साइज़ कम कर सकते हैं। इसके अलावा जो लास्ट एंड फाइनल जो ट्रीटमेंट है वो है हार्ट ट्रांसप्लांट, जिसमें हार्ट जो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो चुका होता है उसको बदल के किसी ब्रेन डेड पेशेंट का हार्ट हम वापस वो पेशेंट में डाल सकते हैं ताकि वो पेशेंट एक नॉर्मल ज़िंदगी जी सकता है। एक जो नई टेक्नोलॉजी जो आई है, जो वेस्टर्न कंट्रीज़ में अभी काफ़ी प्रिवेलेंट हो गई है, वो है लेफ़्ट वेंट्रिकुलर असिस्ट डिवाइस। एक जो आर्टिफिशियल हार्ट बोलते हैं, जिसको हम हार्ट छाती के अंदर ही इम्प्लांट कर देते हैं और जो लेफ़्ट वेंट्रिकल का काम कर सकता है और वो पूरा हार्ट का काम उठा लेता है, जिससे हार्ट का जो फंक्शन होता है वो अच्छी तरह से हो सकता है। तो मैं कहना चाहूँगा कि ये सब ट्रीटमेंट अवेलेबल है अभी हार्ट फेलियर पेशेंट्स के लिए, एंड उनको मायूस नहीं होना चाहिए, and they should see a doctor, get an advice and get a good and productive life in future. Thank you.